आपको तो पता ही है कि अमेरिका और Cuba का रिलेशन कैसा है but do you know that Cuba में अमेरिका का एक परमानेंट नेवल बेस है?
ये क्या बकवास कर रहा है?
नहीं नहीं, बकवास नहीं, ये सच है। तो कहानी शुरू होती है साल 1898 से। उस समय Cuba अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था। अब अमेरिका क्यूबन रेबल्स के सपोर्ट में कूद गया इस लड़ाई में और शुरू हुआ द स्पेनिश अमेरिकन वॉर. इस युद्ध के दौरान ही अमेरिका ने Guantanamo Bay को कैप्चर कर लिया था। खैर, अंत में स्पेन की हार होती है और Cuba, गुआम और फिलीपींस की कंट्रोल अमेरिका के हाथों में चला जाता है। इसके बाद साल 1902 में अमेरिका द्वारा Cuba को स्वतंत्रता दी जाती है। इसके एक साल बाद यानी साल 1903 में अमेरिका Cuba के साथ एक ट्रीटी साइन करता है, जिसके तहत अमेरिका Guantanamo Bay को Cuba से परमानेंट लीज पे ले लेता है। इसके बाद से सब कुछ तो बढ़िया चल रहा था, लेकिन सिक्सटीज के दशक में पूरा खेल ही पलट गया। Cuba में सत्ता ही चेंज हो गया। अमेरिका ने कोशिश तो की, पर communist सरकार को Cuba से उखाड़ नहीं फेंक पाया। अब इस नए क्यूबन गवर्नमेंट ने उस 1903 वाले ट्रीटी को इनवैलिड डिक्लेयर किया। अमेरिका ने Cuba को कोई जवाब नहीं दिया और तब से लेके आज तक यही है। फन फैक्ट इस अमेरिका को तो हर साल Cuba को लीज पेमेंट करनी पड़ती थी इस नेवल बेस के लिए। अब कमाल की बात यह है कि उन्नीस सौ उनसठ के बाद भी अमेरिका ने Cuba को लीज पेमेंट किया था, सिर्फ एक बार। भले ही ये एक अमेरिकन ओवरसीज नेवल बेस है, पर ये जगह एक और चीज के लिए भी मशहूर है।